भारती विदेश मंत्री एस जैशंकर ने तंजानिया में बड़ा बयान दिया है। उन्होंने चीन पर परोग शुरूप से हमला बोलते हुए कहा है कि भारत दोहन करने वाला देश नहीं है। जैशंकर ने तंजानिया के दारे सलाम शहर में भारतिय समदाय को संबोधित करते हुए ये बात कही। जैशंकर ने कहा आज हम अफरीका और इसकी एकॉनमी को प्रगती करते देखना चाहते हैं। आज अफरीका के प्रत्य हमारा नजरिया अफरीका के साथ जादा व्यापार करना, अफरीका में निवेश करना, अफरीका के साथ काम करना, अफरीका में शमता को बढ़ाना है ताकि अफरीका का भी उसी तरह उत्थान हो जिस तरह बाहरत जैसे देश एशिया में बढ़ र बहुत ही संक्रिण आर्थिक मकसादों के लिए यहां हैं हमारे लिए ये एक व्यापक और गहरी साज़ेदारी है दरसल चीन पर आरोप लगते रहे हैं कि वह अफ्रीका के बहुमूलिक खनिस संसाधनों के दोहन में लगा हुआ है जैशंकर ने कहा आज दुनिया भारत को एक करने वाले की रूप में देखती है जैशंकर ने शुक्रवार को तंजानिया इस्तित राष्ट्र मंडल युद्ध इसमारक में भारती सैनिकों को शरद्धानजली भी दी इस बारे में उन्होंने ट्वीट कर कहा दारे सलाम इस्तित राष्ट्र मंडल युद्ध इसमारक ज झाल झाल